दोस्तों, टी ब्रेक के बाद शुरू हुए खेल में Sarfaraz khan और Glenn Philips के बीच एक बेहद ही मजेदार इंसिडेंट हुआ और इस दौरान सरफराज ने जो हरकत की उसके बाद रोहित शर्मा और Virat Kohli दोनों के ही मजेदार रिएक्शन भी देखने मिले। जी हाँ, ये वाक्य है भारत वर्सेस न्यूजीलैंड के तीसरे और लास्ट टेस्ट मुकाबले का जो वानखेड़े स्टेडियम में खेला जा रहा है, जहां टीम इंडिया के स्पिनर्स ने अपनी गेंदबाजी से न्यूजीलैंड की टीम को बैकफुट पर ला खड़ा किया। और फिर इन्हीं सब के बीच जब टी टाइम के बाद खेल की शुरुआत हुई तब आर अश्विन की बॉल को Glenn Philips ने डिफेंड किया, लेकिन बॉल थाइस के बीच जाकर फंस गई, जिसके बाद जब Sarfaraz khan बॉल लेने गए तब गलती से सरफराज का हाथ Glenn Philips के नुन्नू से टच हो गया और जिसके तुरंत बाद ही Glenn Philips कुछ सेकंड्स के लिए अनकंफर्टेबल भी हुए। और फिर इस मूवमेंट के बाद Virat Kohli पीछे से ये कहते हुए stump mic पर सुनाई दिए, अबे ओए सरफू, वहां तेरा मन लग गया था क्या? और फिर रोहित शर्मा ने भी सरफराज के जमकर मजे लिए।